हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। English की आज की क्लास में हम ऑडियो वीडियो मेथड या ऑडियो विजुअल मेथड पढ़ेंगे। इससे पहले हम grammar translation method, bilingual method, direct method और डॉक्टर वेस्ट मेथड ये पढ़ चुके हैं, ठीक है। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो आपको चैनल पर वीडियो मिल जाएगी, आप वहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। अब हम आते हैं ऑडियो विजुअल मेथड पर। तो ऑडियो का मतलब क्या है? श्रव्य, विजुअल मीन्स दृश्य और मेथड मीन्स विधि, ठीक है। श्रव्य दृश्य विधि। तो इस विधि में होता क्या है, हम ऑडियो विजुअल एड्स का यूज़ करते हैं, यानी कि श्रव्य दृश्य सामग्रियाँ जो होती हैं उनकी सहायता से ही हम अधिगम कराते हैं, ठीक है, उनकी सहायता से ही हम पढ़ाते हैं। आपने लास्ट सेमेस्टर में पढ़ा हुआ है शिक्षण अधिगम में, वहाँ पर आपको दृश्य श्रव्य सामग्रियाँ पढ़ाई गई थी, जिसमें आपके कौन कौन सी सामग्रियाँ आती थी? रेडियो हो गया, ग्रामोफोन हो गया, चार्ट हो गया, ब्लैक बोर्ड हो गया, ठीक है, ये सब ये सारे उसमें आते हैं, ठीक है। तो ऑडियो वीडियो मेथड होता क्या है? सबसे फर्स्ट पॉइंट है more effective method for English teaching, ठीक है, more effective method for English teaching, यानी कि English सिखाने के लिए सबसे इफेक्टिव मेथड है आपका ऑडियो विजुअल मेथड। देखिए ऑडियो विजुअल मेथड English ही नहीं, आपका Science हो गया, हिस्ट्री हो गया, इन सब्जेक्ट में भी बहुत अच्छे तरीके से काम करता है। क्योंकि बच्चों को क्या है, अगर आप सीधे सीधे मतलब प्रैक्टिकल करते दिखा रहे हैं, दृश्य सामग्री भी सामने है, चल रहा है, आगे पिक्चर चल रही है, कोई वीडियो चल रही है, बच्चे उसे देख के समझ रहे हैं, सुन रहे हैं, तो क्या है वो चीज़ उन्हें जल्दी से समझ में आएगी, वो काफ़ी टाइम तक उनको याद भी रहेगी। इसीलिए क्या है, ये मेथड क्या है, मोर इफेक्टिव मेथड बोला गया है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, the audio visual method refers to both sound and pictures, ठीक है। ये मेथड क्या है, इस मेथड में किस चीज़ का यूज़ करते हैं, किस चीज़ को प्रस्तुत किया जाता है, तो इस मेथड में साउंड और पिक्चर्स दोनों का यूज़ किया जाता है, ठीक है, बोथ, एक नहीं दोनों। अगर केवल ऑडियो मेथड कर दे तो सिर्फ ऑडियो वाली चीज़ें आ जाएंगी, और केवल विजुअल या वीडियो मेथड कर दे तो केवल वहाँ पर वीडियो यानी कि सिर्फ यानी कि दृश्य वाली चीज़ें आ जाएंगी, ठीक है। लेकिन ऑडियो वीडियो दोनों है तो वहाँ पर क्या है, दृश्य श्रव्य दोनों, यानी कि सुनाई भी देगा दिखाई भी देगा, ठीक है। तो दोनों साउंड और पिक्चर दोनों का यूज़ करेंगे, दोनों प्रस्तुत यहाँ पर किए जाएंगे। थ्योरी भी मैंने इसमें लिख दी है हिंदी। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, the importance of audio visual aid is to facilitate the task of classroom teacher to make his teaching job more effectively. तो ऑडियो विजुअल एड्स जो हैं इनकी इम्पोर्टेंस क्या है, इनका महत्व क्या है, तो ये क्या करते हैं, क्लासरूम टीचर के जो यानी कि क्लास में जो भी टीचर पढ़ा रहा है उसका जो टास्क है या उसका जो काम है उसको बहुत ज़्यादा इजी कर देते हैं, सुगम कर देते हैं, ठीक है, आसान बोल सकते हो, ठीक है। और जिससे क्या होता है, जिससे जो उसकी टीचिंग होती है यानी कि उसका जो शिक्षण कार्य होता है वो बहुत ज़्यादा क्या होता है, इफेक्टिव तरीके से होता है, बहुत आसानी से हो जाएगा, बहुत इफेक्टिव होगा। इफेक्टिव क्यों? क्योंकि बच्चे को क्या है, बच्चा उससे बहुत जल्दी जल्दी सीखेगा। टीचर पढ़ा रहा है, ठीक है, टीचर कितने भी अच्छे से पढ़ाए, ठीक है, वो अच्छा तो तब होगा जब बच्चे उस चीज़ से सीखेंगे, ठीक है। बच्चे अगर सीखेंगे नहीं तो टीचर का पढ़ाना क्या है, बेकार है। तो टीचर का कार्य तभी इफेक्टिव तरीके से होगा या तभी उसको इफेक्टिवली बोल सकते हैं जब क्या है, जब बच्चे उससे बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रहण कर रहे हैं या सीख रहे हैं वहाँ से, ठीक है।
तो ये जो ऑडियो विजुअल एड्स है ये क्या करते हैं, टीचर का जो टास्क है या टीचर का काम है उसको बहुत ज़्यादा सुगम कर देते हैं, आसान कर देते हैं, और जो उसकी टीचिंग होती है, उसका जो शिक्षण कार्य है वो क्या है, बहुत ही इफेक्टिव तरीके से हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, the teacher can catch the attention of his students by the help of audio visual aids, ठीक है। तो टीचर क्या है, बच्चों की अटेंशन यानी कि जो उसके स्टूडेंट्स हैं उनकी अटेंशन को खींचता है, यानी कि उनको अपनी तरफ आकर्षित करता है, ठीक है, by the help of audio visual aids, ठीक है। ऑडियो वीडियो यानी कि श्रव्य दृश्य जो सामग्रियाँ हैं उनकी सहायता से जो टीचर है वो क्या करता है, बच्चों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करता है, ठीक है। अब मान लो छोटे बच्चे हैं, छोटी क्लास के बच्चे, उनके सामने आप कोई भी पिक्चर लेके आ रहे हो या कुछ भी मतलब कि वहाँ पर वीडियो चला रहे हो, तो बच्चे क्या है, बच्चे वहाँ पर आकर्षित होंगे ना और एकदम शांतिपूर्वक ढंग से उस चीज़ को समझेंगे, सीखेंगे वहाँ पर, ठीक है। आपका वहाँ पर अनुशासन भी बना रहेगा बच्चों में, ठीक है, और बहुत अच्छी तरीके से शांतिपूर्वक वो सीखेंगे। नेक्स्ट आते हैं kinds of audio visual aids, ठीक है। तो इनके क्या-क्या प्रकार हैं, तो सबसे पहला है simple visual aids, black board हो गया, मतलब विजुअल है ना, यानी कि देखने वाला, सिर्फ इस पर दिखाई देंगी चीज़ें, आवाज़ नहीं आएगी यहाँ से, ठीक है। तो कौन सा ब्लैक बोर्ड हो गया, बुक्स हो गई, चार्ट, मैप, मॉडल, ठीक है, ग्लोब वगैरह, पिक्चर, डायग्राम बना दो, फ्लैनल चार्ट, ये सब, या फ्लैनल बोर्ड भी आ सकता है आपका, ठीक है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, ब्लैक बोर्ड वगैरह, ये सब क्या है, विजुअल एड्स है, ठीक है। यहाँ पर सिर्फ चीज़ें दिखाई देंगी आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, मैकेनिकल ऑडियो एड्स। तो ठीक है, आप इस चीज़ को स्किप भी कर सकते हो, मैकेनिकल इसलिए लगा देंगे, इसमें क्या है, मैकेनिक यूज़ की हुई है, ठीक है। तो ऑडियो एड्स में क्या क्या आएंगे आपका, रेडियो आ जाएगा, टेप रिकॉर्डर आ जाएगा, ग्रामोफोन आ जाएगा, ठीक है। और ऑडियो विजुअल में क्या आ जाएगा, जिसमें से क्या श्रव्य यानी कि आवाज़ भी आए आपकी और पिक्चर भी दिखाई दे, तो सिनेमा हो गया, टेलीविज़न हो गया, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, एक क्वेश्चन है यहाँ पर, what is the use of audio visual aids, give some example of audio visual aids, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका 2019 में आया हुआ है। अभी मैंने आपको इम्पोर्टेंस बताई थी कि क्या करता है ये, ये ऑडियो विजुअल एड्स क्या करते हैं। टीचर का काम क्या है, आसान कर देते हैं और इफेक्टिव तरीके से वो टीचिंग कर सकता है, ठीक है। तो आप यहाँ पर इसके यूज़ में वही पॉइंट लिख सकते हो, ठीक है। एग्जाम्पल की बात रही तो एग्जाम्पल कितने सारे हैं, सिनेमा हो गया, टेलीविज़न हो गया, प्रोजेक्टर भी आप लिख सकते हो यहाँ पर, ठीक है, ब्लैक बोर्ड हो गया। तो आप ऑडियो विजुअल एड्स में इनके एग्जाम्पल लिख सकते हो, इन सभी चीज़ों के नाम। नेक्स्ट आते हैं characteristics of good audio visual aids, या फिर टीचिंग एड्स भी यहाँ पर लिख के आ सकता है, ठीक है, टीचिंग एड्स भी आ जाएगा। और करेक्टरिस्टिक होती है विशेषताएं, तो यानी कि अच्छे दृश्य श्रव्य जो एड्स हैं उनकी विशेषताएं क्या-क्या हैं। तो पहला तो है it should be meaningful and purposeful, ठीक है। तो ये जिस चीज़ के लिए बनाया गया है, जिस उद्देश्य के लिए बनाया गया, वो उद्देश्य पूर्ण होना चाहिए, यानी कि उस काम को वो करे। तो ये क्या होने चाहिए, जो अच्छे जो होंगे दृश्य श्रव्य एड्स, वो क्या करेंगे, वो अर्थपूर्ण होंगे और पर्पसफुल होंगे, उद्देश्यपूर्ण होंगे, ठीक है, कुछ ना कुछ उद्देश्य से बनाए गए होंगे, ठीक है।
नेक्स्ट क्या है, large enough to be seen by all students, ठीक है। तो इनकी ये भी ब-, इतने बड़े होने चाहिए कि बच्चों को दिखाई दें। मान लो इतने छोटे नहीं हम लेके चले जाएं कि पीछे बैठे हुए बच्चों को दिखाई नहीं दे रहा है आगे की आगे क्या चल रहा है, ठीक है। तो ये इतने बड़े हों, दिखने में इत-, ऐसे हों कि सभी बच्चे आसानी से उस चीज़ को देख सकें। आ-, आगे जो भी आप लेकर जा रहे हैं, जो भी चार्ट है या कोई मॉडल है, कुछ भी है, तो सब बच्चे आसानी से उसे देख सकें, ठीक है। अपग्रेडेड और अपडेटेड होने चाहिए, ठीक है। आजकल क्या ज़माना है, हर चीज़ बदलती रहती है, तो अपडेटेड भी होने चाहिए ये, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, according to the mental level of students, ठीक है, स्टूडेंट्स के मेंटल लेवल के होने चाहिए। जैसे मान लो, अ, क्लास सिक्स का, अ, है स्टूडेंट, तो जो आपका जो भी, अ, यहाँ पर ऑडियो विजुअल एड्स हैं वो क्या है, सेवन क्लास के ना हो, एट के ना हो, वो किसके हो, सिक्स क्लास के हो, ठीक है, फिफ्थ के भी ना हो, सिक्स के हो, ठीक है, उसी लेवल के यानी कि उसी स्तर के होने चाहिए जिस स्तर का बालक है या बालिकाएं हैं जो भी हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, अफोर्डेबल होने चाहिए, यानी कि आसानी से उपलब्ध हो जाए या आसानी से हम उनको ख़रीद सकें, ठीक है, बहुत ज़्यादा महंगे ना हो कि हम उनको ख़रीद नहीं पा रहे हैं या, ठीक है, तो अफोर्डेबल भी होने चाहिए। तो ये करेक्टरिस्टिक हो गई गुड, अ, ऑडियो विजुअल एड्स की, ठीक है। आ, इसके बाद आपका मैं अब ग्रामर स्टार्ट कर दूंगी, ठीक है। जो भी आपके नाउन प्रोनाउन जो भी दिए गए हैं, सेंटेंस क्या होते हैं, ये सब मैं स्टार्ट कर दूंगी। और साथ साथ मैं आपके कुछ टॉपिक जो भी रह गया है, अप्रोच, स्ट्रक्चर या सिचुएशन जो भी है आपकी अप्रोच मैं करवा दूंगी, सिचुएशनल और स्ट्रक्चरल अप्रोच में से दोनों ही मैं करवा दूंगी। और इसके बाद आपका जो लैंग्वेज गेम्स बचे हुए हैं वो भी हो जाएंगे। लैंग्वेज गेम के बाद आ जाएंगे हम इधर वोकेबलरी वगैरह जो भी आपकी होंगी धीरे धीरे, स्किल्स, टीचिंग स्किल्स, ये सब एक एक पॉइंट में आपका जो भी बनेगा वो सब मैं एक साथ करवा दूंगी, ठीक है। टीएलएम वगैरह से क्वेश्चन पूछा जाता है, ब्लैक बोर्ड के बारे में शॉर्ट नोट लिखिए, ठीक है। तो ये सब मैं आपके साथ साथ करवाते हुए चलूँगी और आपका जो ग्रामर का पोर्शन है वो नेक्स्ट वीडियो से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। अ, सारे मेथड्स हो चुके हैं, आप लोगों ने उम्मीद करती हूँ नोट कर लिए होंगे। Thanks for watching and please like, share and subscribe my channel. Bye bye, take care.